नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM नई भर्ती 5272। जितने भी तरह के आप सभी के डाउट हैं उन पर बात करेंगे और ये वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। पहले कुछ जानकारी में जो कुछ भी आप सभी को डाउट हुआ था उस पर भी ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं और आपके फॉर्म भरने में कोई भी गलती ना हो, आप लोग कोशिश करिएगा। साइबर कैफ़े में देखिए सब आवश्यक नहीं होता कि उनको सब चीज़ें पता रहे, कई बार उनको भी जानकारी नहीं होती है, इस वजह से भी आप लोग परेशान हो रहे होंगे। तो आप लोगों को पूरी जानकारी होनी चाहिए। नोटिफिकेशन को आप लोग सभी एक बार नहीं कई बार अच्छे से पढ़ें और तैयारी आप सभी स्टार्ट कर दीजिए। भले ही एग्ज़ाम छः महीने बाद हो, सात महीने बाद हो, आठ महीने बाद हो, उससे मतलब नहीं है। तैयारी आप सभी स्टार्ट कर दीजिए। एक बार जब आप सभी पढ़ने लग जाएंगे तो आपको लगेगा कि आपके पास समय बहुत कम है, इसीलिए तैयारी आप सभी स्टार्ट कर दीजिए। एक घंटे ही डेली पढ़ें आप सभी, लेकिन डेली पढ़ें। बहुत तरह की क्वेरीज है आप सभी के, फॉर्म भर चुके हैं उसके बाद भी आप सभी के मन में दुविधा है, डाउट है कि कोई गलती फॉर्म में ना हो, या फिर आपको मॉडिफिकेशन करना हो, या फिर मेरा फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं होगा, एडमिट कार्ड आने में दिक्कत तो नहीं होगी, पीईटी में कितना स्कोर सेव या Exam Date को लेकर के बहुत सारे तरह के सवाल आप सभी के मन में होंगे और बहुत तरह की चीज़ें आप सभी को कहीं से आपने देखा होगा, सुना होगा, तो उसको लेकर के भी आप सभी परेशान होते हैं। तो यहाँ पर सभी चीज़ों पर एक एक करके जो भी सही जानकारी है आपको सभी को देने का प्रयास करेंगे। आप में से जिन सिस्टर को हमारे बैच से जुड़ना हो, तीन तरह का बैच है हमारा। एक हमने और उसमें पीडीएफ के लिए हमने एक अलग से बैच और बना रखा है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर मेंबरशिप से जुड़ना चाहते हैं, जहां पर 299 पर मंथ की फ़ीस है, पीडीएफ के लिए आपको एक अलग से ग्रुप मिल जाएगा उसी फीस में। उसके लिए आप सभी को यूट्यूब चैनल पर ही ज्वाइन बटन पर क्लिक करके वहीं से आपको ज्वाइन करना पड़ता है। दूसरा बैच है टेलीग्राम पर, जो कि वन टाइम आपको केवल फ़ीस देना है Exam Date तक के लिए। इसमें आपको दोबारा फ़ीस पेमेंट नहीं करना। इसमें आपको video live, recorded video, PDF, mock test सब आपको इसी में मिल जाएंगे। इसके लिए आप सभी को हमें डायरेक्टली कॉल करना होगा इस नंबर पे 9315707758 और ठीक है 58 है। और इसमें आप सभी डायरेक्टली कॉल करके आप हमें इसी नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं डायरेक्टली। पेमेंट की स्क्रीनशॉट भेजने पर और आपका टेलीग्राम का नंबर आपके बताने पर आपको तुरंत ऐड कर दिया जाएगा बैच में। और तीसरा है, जिन बहनों को केवल पीडीएफ चाहिए, देखिए पीडीएफ से आपकी तैयारी अच्छी तैयारी नहीं होगी। पीडीएफ अगर आपको केवल चाहिए तो उससे अच्छा आप बुक पढ़ लेंगे। फिर भी अगर आपको हमारी पीडीएफ चाहिए, क्योंकि हमारी पीडीएफ हमने इस प्रकार से बना रखी है, उसमें थियरी क्लासेज भी है कि आप सभी का सब कुछ कंप्लीट हो जाए। तो अगर आपके पास बिल्कुल समय ना हो, आपको केवल पीडीएफ पढ़ना हो, तो उस स्थिति में आप केवल 499 की फ़ीस पेमेंट करके आप हमारे पीडीएफ वाले बैच से जुड़ सकते हैं। इसमें आपको इतने ही फीस में Exam Date तक पीडीएफ मिलते रहेंगे।
नंबर आप सभी फिर से देख लीजिएगा, 9315707758। 40 क्लासेज हो चुकी हैं, आपको पुरानी क्लासेज भी मिल जाएंगी। तो जितना आप देरी करेंगे बैच से जुड़ने में, उतने ही आपको पुरानी क्लासेस कवर करने में दिक्कतें होंगी और आपकी तैयारी भी छूटती चली जाएगी। तो आप सभी जितना जल्दी हो सके बैच से जुड़े और तैयारी शुरू कर दीजिए। एग्जाम चाहे जब हो, 6 महीने, 7 महीने, 8 महीने बाद हो, उससे मतलब नहीं है। अभी देखेंगे तो एक जानकारी और मिल रही है, हालांकि अभी अभी आप सभी को बताना नहीं चाहते थे, लेकिन आप सभी जान लीजिए यहाँ पर पीईटी 2024 का एग्ज़ाम होने की संभावना कम लग रही है। हो सकता है कि आने वाले समय में पेट को हटा दिया जाए, इसकी प्रबल संभावना है। अभी इस पर हम जानकारी हमने कोई वीडियो नहीं बनाया था, क्योंकि हम जब तक कोई चीज़ें बिल्कुल कन्फर्म न पता चले तो उस पर हम वीडियो बनाना उचित नहीं समझते हैं कि बिल्कुल सही जानकारी हो। हालांकि कुछ चीज़ें बताने में हमसे भी भूल हो जाती है, हम ये चीज़ें एक्सेप्ट करते हैं, फिर भी हम कोशिश करते हैं कि उस भूल को सुधारा जाए तुरंत और आप सभी को सही जानकारी समय समय पर हम देते रहें। सबसे पहले यहाँ पर देखिए पीईटी में कितना स्कोर सेफ है। आपकी भर्ती में बस आपके नंबर जीरो में न रहे और माइनस न लगा हो आपके स्कोर के पहले। इसके अलावा आपके नंबर चाहे कितने भी कम क्यों ना हो, आपके नंबर पॉइंट वन हो, पॉइंट जीरो वन हो, कुछ भी हो, नॉर्मलाइज्ड में आपके नंबर ऐसे ही हो सकते हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में फिर वहाँ पे नंबर थोड़े से घटे बढ़े हैं। और वैसे देखेंगे वास्तविक स्कोर में तो निगेटिव मार्किंग के हिसाब से स्कोर आपका होगा, यानी कि पॉइंट टू फाइव के डिफरेंस के आधार पर देखने को मिलता है, लेकिन नॉर्मलाइज्ड स्कोर में ऐसा नहीं होता। तो केवल जीरो और माइनस में आपके नंबर नहीं होने चाहिए, बाकी आपके नंबर कितने भी कम क्यों ना हो, आप सभी को शत प्रतिशत मौका मिलेगा एग्जाम देने के लिए। इसलिए कहीं से कुछ भी बताया जाता हो आप उन पर ध्यान न देते हुए अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। सेकंड चीज़ यहाँ पर आप सभी देखिए, क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है? आपका फॉर्म रिजेक्ट क्यों होगा? फॉर्म रिजेक्ट नहीं होते हैं अगर आपने फॉर्म सही से भरा है। अगर उसमें छोटी मोटी कोई मिस्टेक हो गई है फॉर्म भरने में तो उसकी वजह से किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता, आपका फॉर्म भी एक्सेप्ट होगा। अभी उसमें अंडर प्रोसेस, अंडर प्रोविजनल इस प्रकार से लिख करके आ रहा होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप शॉर्टलिस्ट होंगे तो बिल्कुल आप एग्जाम भी देने जाएंगे, एग्जाम भी आप सभी देंगे। और उसके बाद जब वेरिफिकेशन होता है, ध्यान दीजिएगा आप सभी, अब UPSSSC ने ऐसा प्रोसेस कर दिया कि वेरिफिकेशन के समय आप सभी से एक प्रपत्र भरवाया जाता है। ये प्रपत्र चार तरह के होते हैं, उसमें इंडेक्स कार्ड होता है, एक आपके एकेडमी की डिटेल भरने होते हैं, ठीक है, चार होते हैं उसमें, और टोटल जो है 7 पेजेस का होता है। इसमें आपको अपने सब कुछ डिटेल दोबारा से भरने होते हैं। मान लीजिए अभी फॉर्म भरने में आपसे कोई छोटी मोटी गलती हो गई हो, जब आप प्रपत्र भरेंगे तो उसमें आपको बिल्कुल सही जानकारी आप दोबारा से भर पाएंगे। ये प्रपत्र जब आप डीबी कराने जाएंगे तो एडमिट कार्ड के साथ में ये प्रपत्र आपको डाउनलोड करने पड़ते हैं। उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर और नाम वगैरह पहले से लिखे होते हैं। बाकी उसमें फादर या हस्बैंड नेम, आपके अपने एकेडमिक की डिटेल, अगर आपने कहीं काम किया है मतलब, और एड्रेस पता, मतलब उसमें आप सारी जानकारी 10वीं का, 12वीं का, ANM का, सब कुछ आप उसमें दोबारा से अपनी जानकारी आप दे सकते हैं।
ठीक है, तो आप लोग परेशान मत हुआ करिए। फॉर्म में अगर कोई छोटी मोटी गलती हो गई हो उसको करेक्शन करने का प्रयास करिए। करेक्शन अगर नहीं हो पाता है तो फिर आप जब प्रपत्र भरने जाएंगे डीबी के समय, यानी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा उसकी वजह से। फिर जब आगे आप एग्जाम दे लेंगे, आप शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे डीबी के लिए, फिर जब आप टीबी कराने जाएंगे तो वहाँ पर फिर आप प्रपत्र सही से भर लीजिएगा। मान लीजिए कोई कोई सिस्टर होंगी, आप शादीशुदा हैं, फिर भी आपने अपने पिता के पक्ष से फॉर्म भर दिया तो कोई प्रॉब्लम उससे नहीं होती है। आगे आप अपने पति की डिटेल से भी प्रपत्र भरते समय दे दीजिएगा। ज्वाइनिंग के समय भी आपको अपने पति पक्ष का डिटेल वहाँ पर दे देना है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को लेकर के आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइए, बस फॉर्म अच्छे से भर करके तैयारी आप सभी करना शुरू कर दीजिए। फॉर्म किसी का रिजेक्ट नहीं होता है। फॉर्म रिजेक्ट कब होता है? मान लीजिए आपने एक फॉर्म पहले से भरा हुआ, आपने एक फॉर्म और भर दिया तो पहले वाला फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि एक बार में केवल एक ही फॉर्म आपका एक्सेप्ट होता है। और अगर आपने एक ही फॉर्म भर दिया है, कोई छोटी मोटी गलती है, उसकी वजह से किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप सभी को यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आगे देखिए आप सभी, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय वाला कुछ बहनों से गलती हो गई है, इसमें यस हो गया है जबकि इसमें नो करना था। साइबर कैफे वाले भैया ने गलती कर दी, परेशानी अब आप सभी को हो रही है। इसमें क्या करेंगे, मॉडिफिकेशन में जाकर के अपने सर्विस पीरियड में, सर्विस ड्यूरेशन में जीरो जीरो मंथ में, डेट में, ईयर में कर दीजिएगा, क्योंकि वो तो चेंज हो नहीं पा रहा है। और देखिए अभी जो संशोधन वाली चीज़ें हैं, मैंने बिल्कुल स्पष्ट बताया था आप सभी को कि संशोधन आप किसी भी डिटेल में जो जहाँ पर हो सकता है एडिट नोटिफिकेशन के अनुसार, और जो आपने नई डिटेल फिल की है जहाँ पर भी संशोधन हो सकता है आप वहाँ पर संशोधन कर सकते हैं अभी भी, या जिस दिन से फॉर्म भरे जा रहे थे उसके बाद से उसी समय से संशोधन भी किया जा सकता था। जैसे EWS की डिटेल भरनी है, कुछ चीज़ों में संशोधन नहीं हो पा रहा, जैसे डेट ऑफ बर्थ में, माता के नाम में, email ID, password, permanent address, photo, signature, वहाँ पे तो नहीं हो पा रहा। गवर्नमेंट एम्प्लॉय वाला यस हो गया तो वो भी आपका चेंज नहीं हो पा रहा होगा। बाकी जगह जहाँ पे चेंज हो सकते हैं, एडिट हो सकता है। अभी हो सकता है कि कुछ सर्वर की प्रॉब्लम हो, साइट की प्रॉब्लम हो, आप मोबाइल से कर रहे होंगे, मोबाइल से करने पर भी समस्याएं आ रही हैं कि आपका मॉडिफिकेशन फेल हो जा रहा होगा, आपने कर दिया लेकिन वहाँ पे पीडीएफ में आया नहीं वो सबमिट होने के बाद। ठीक है, बाकी जो 27 नवंबर लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, उसके बाद फिर 28, 29, 30 और 4 दिसंबर तक इस डेट में भी संशोधन कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें आप सभी कि समय से पहले कर लीजिए, बाद में साइट की क्या प्रॉब्लम रही क्या प्रॉब्लम ना रही। और बाकी जिन डिटेल में संशोधन नहीं हो पा रहा तो एक बार उसको हम लोग 27 के बाद ट्राई करेंगे कि उसमें संशोधन हो सकता है क्या। फिर आगे देखिए आप सभी जिन सिस्टर को एज रिलैक्सेशन वाला इसमें देखेंगे तो कुछ बहनों ने पहले से फॉर्म भर रखा था, तो उसमें जो आपका ज्वाइनिंग लेटर है आपने उसी हिसाब से अपने सारे डिटेल वहाँ पे भर दी है। उससे देखिए उसमें कोई दिक्कत होने वाला है नहीं, क्योंकि नोटिफिकेशन में कोई फॉर्मेट नहीं दे रखे कि आपको यही भरना ही है। उसमें आपको अपने हिसाब से, जैसे हमने एक गवर्नमेंट ऑर्डर भी आप सभी को दिखाया था, तो उसमें आप सभी को अपने हिसाब से डिटेल फिल कर देनी है, उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होना है। बस आप उसमें अच्छे से दिखा लीजिएगा कहाँ कितने साल का आपको अनुभव चाहिए, विभाग का नाम क्या है, और कोई उसमें जो जियो ऑर्डर डेट मिल जाए आप वो भर दीजिएगा। ठीक है, और फिर जब Samvida वाला आप जहाँ पर वेटेज मिलना है उसके लिए भी आपको भरना अनिवार्य है, अगर आपका कम से कम एक साल कंप्लीट हुआ है तो।
फिर आगे देखिए आप सभी एकेडमिक वाले में अब कन्फ्यूजन आप सभी को क्या होने लगा कि ANM वाले में हमने तो अपने जो मार्कशीट जहाँ पे भरना था डिटेल, यानी आपको रोल नंबर भरना था, अपने मार्क्स भरने थे और उसके बाद इशू डेट भरना था, उसमें जो यूनिवर्सिटी का नाम या इंस्टीट्यूट का नाम या फिर बोर्ड का नाम ऐसे ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे वहाँ पे देखेंगे कुछ लोगों ने मेडिकल फैकल्टी भर रखा होगा, कुछ लोगों ने इंस्टीट्यूट का नाम भर रखा है, उससे कोई दिक्कत नहीं होना है। और इसी में रजिस्ट्रेशन वाले कॉलम में अगर मान लीजिए सपोज that आपने मेडिकल फैकल्टी ही भर दिया है तो उससे क्या दिक्कत होना है? क्या आपके रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पर मेडिकल फैकल्टी नहीं लिखा हुआ है? हालांकि उसमें ये प्रॉपर लिखा जाना चाहिए कि midwives council, midwives nurses and council ये लिखा जाना चाहिए, जो बिल्कुल प्रॉपर तरीका है। तो आपको थोड़ा भी डाउट लगे अपने मार्कशीट वाले में अपने संस्था का नाम भी डाल सकते हैं या फिर मेडिकल फैकल्टी, अगर आप उत्तर प्रदेश से ANM किए होंगे तो अदर स्टेट से किए होंगे तो आप वहाँ का डालेंगे, फिर जिस प्रकार से होगा। और रजिस्ट्रेशन वाले में नर्सेज मिडवाइफ्स एंड काउंसिल वाला आप भर देंगे उसमें, तो संशोधन अभी हो जाएगा, संशोधन आप सभी कर लीजिएगा। और दोनों साल के नंबर आपको ऐड करके भरने होते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे आप सभी। और आप सभी के ANM वाले मार्कशीट, डिप्लोमा और रजिस्ट्रेशन सभी के सभी डिजिटली सिग्नेचर होने चाहिए, मतलब इस प्रकार से सही का निशान उस पर लगा होना चाहिए राइट साइड में नीचे, आप सभी चेक कर लीजिएगा अपने Documents पर। इसके आगे देखिए जो हमने 6 मंथ प्रसूति वाला आप सभी को बताया था, जैसे मान लीजिए किसी सिस्टर ने 1.5 साल का कोर्स किया हो या फिर 2 साल का कोर्स किया हो, इन दोनों में ही 6 मंथ प्रसूति का इंक्लूड हो सकता है। 2 साल में तो बिल्कुल होता ही होता है, 1.5 साल वाले में भी 6 मंथ प्रसूति का उसमें इंक्लूड माना जाता था। आप अपने संस्था से पता कर लीजिएगा, उसमें आपको अलग से बनवाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर आपका उसमें इंक्लूडेड नहीं होता है तो आपको उसमें अलग से आपके संस्था के द्वारा आपको दिया जाता है, ठीक है। बाकी 1.5 साल वाले, 2 साल वाले बहुत सारी सिस्टर परमानेंट जॉब में नौकरी कर रही हैं, तो आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइएगा। कोई भी जानकारी होती है हम पूरी कोशिश करते हैं कि आप सभी को सही जानकारी दें, ताकि आप बहनें, आप सभी सिस्टर परेशान ना हो और अच्छे से आप फॉर्म भरने के बाद अच्छे से आप अपनी तैयारी में जुट जाएँ और आप सिलेक्शन के लिए बिल्कुल आप कोशिश करेंगे, आपका सिलेक्शन इसी भर्ती में होगा। और अभी आपकी भर्ती में, अभी हम यहाँ पर बताने वाले थे कि आपकी भर्ती में क्या सीटें बढ़ेंगी। बिल्कुल आपकी भर्ती में सीटें बढ़ सकती हैं। फिलहाल में अभी आपकी भर्ती में 4892 प्लस विशेष चयन वाली 380 सीटें, कुछ सीटों का अधियाचन और प्राप्त हो सकता है। हालांकि जब तक अधियाचन प्राप्त नहीं हो जाता तब तक हम आप यहाँ पर आप सभी को कंफर्म नहीं बता पाएंगे कि सीटें बढ़ेंगी कि नहीं बढ़ेंगी, लेकिन सीटें बढ़ने की उम्मीद हमेशा होती है। पूरे भर्ती प्रोसेस के दौरान सीटें बढ़ाई जा सकती हैं। Exam Date को लेकर के आप सभी देखिए, जनवरी में या फरवरी में एग्जाम होने की पॉसिबिलिटीज़ या मार्च तक 1% भी नहीं है, बहुत कम है, पॉसिबल ही नहीं है। अगर माननीय मुख्यमंत्री जी से या गवर्नमेंट के द्वारा अगर पर्टिकुलरली आपके भर्ती के लिए अगर ऐसा कोई आदेश होता है, अगर होगा तो हम आप सभी को सबसे पहले बता देंगे। ऐसा कोई आदेश अगर होता है तब आप सभी मान के चलें कि मार्च अप्रैल तक तब जाकर के एग्जाम की पॉसिबिलिटीज बनेगी। अदरवाइज अभी के अभी के हिसाब से, अभी की टाइम में इस प्रकार से अगर देखेंगे, जिस प्रकार से अभी बहुत सारी भर्तियां पेंडिंग पड़ी है, पेट 2022 के भर्तियों के एग्जाम अभी तक नहीं हो सके हैं।
सबसे पहले उन्हीं के अभी उनके Exam Date भी नहीं लगने स्टार्ट हुए हैं। आप सोच लीजिए कि नवंबर चल रहा है और अभी उनके Exam Date भी नहीं लग सके हैं। दिसंबर से शायद उनके Exam Date लगने स्टार्ट होंगे, उसके आगे फिर शीतलहरी, ठीक है। हालांकि छोटी भर्तियां या फिर कम आवेदन होते हैं पेट के माध्यम से, तो सभी के एग्जाम लगभग लखनऊ में ही होते हैं। तो उस वजह से भले ही महाकुंभ का आयोजन हो प्रयागराज में, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ना, एग्जाम आयोग करवा सकते हैं। लेकिन फिर भी एक महीने में दो एग्जाम आयोग करवा लें बड़ी बात है। और कितनी भर्तियां पेंडिंग पड़ी हैं पेट 2022 की, किसी भी भर्ती का एग्जाम अभी तक नहीं हो सका है। उसके बाद फिर पेट 2023 की भर्तियों के एग्जाम लगने स्टार्ट होंगे, फिर आपकी भर्ती का नंबर पता नहीं कब तक आएगा। इसीलिए मार्च अप्रैल बहुत अगर जल्दी हुआ तो मार्च अप्रैल तक, जनवरी फरवरी में कोई संभावना नहीं है। मार्च अप्रैल अगर बहुत जल्दी हुआ तो, अदरवाइज और डिले हो सकता है Exam Date लगने में। लेकिन आप लोग तैयारी अच्छे से अभी से करते रहेंगे, ऐसा नहीं कि Exam Date आएगा तब पढ़ेंगे। Exam Date आने के बाद आपको डेढ़ दो महीने से ज़्यादा का समय नहीं मिलता है, इसलिए तैयारी आप सभी को रेगुलर करते रहना। एक घंटे ही पढ़िए आप सभी हमारे साथ, या जहाँ से भी आप कहीं से भी आपने बैच ज्वाइन किया हो, या आप सेल्फ स्टडी करते हो, बुक से पढ़ते हो, जैसे भी आप पढ़ते हो, लेकिन आप एक घंटे दो घंटे आप खुद को डेली को देना स्टार्ट कर दीजिए अभी से। ये हमारी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। आपके फॉर्म में ऐसी कोई गलती हो गई हो जिसमें संशोधन नहीं हो सकता है, उस स्थिति में आप डीबी के समय शपथ पत्र बना करके अच्छे से दे दीजिएगा। अगर दो गलती, तीन गलती, चार गलती हैं तो आप एक ही दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर एक ही नोटरी में एक ही शपथ पत्र में आप सभी गलतियों को बता सकते हैं, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। Cast सर्टिफिकेट में अभी भी जिन बहनों को दिक्कत हो रही है बनवाने में, इसमें देखिए एक कोर्ट ऑर्डर भी है सुप्रीम कोर्ट का, और इसके अलावा देखिए गाइडलाइंस, गवर्नमेंट की गाइडलाइंस भी होती है। जब उनका नोटिफिकेशन वो दे रखे हैं पिता पक्ष से ही, मायके से ही बनना चाहिए, और सिर्फ उसमें आपका नाम, पिता का नाम आपके और माता का नाम आना चाहिए। एड्रेस भी आपका पिता पक्ष से बनेगा तो सब कुछ आपका उधर की डिटेल रहेंगी। तो उसी तरह से प्रॉपर आप सभी बनवाइएगा। बाकी कुछ लोगों ने इस प्रकार से भी बनवा रखा है कि उसमें माता का नाम, पिता का नाम और पिता के नाम के आगे पति का नाम भी उसमें ऐड है। तो उसमें देखिए फिर बाद में वही होता है कि प्रोविजनल लगा देंगे, फिर आपको वही एक बनवा करके दोबारा से फिर नया देना पड़ जाता है। तो आप सभी जैसे भी हो कोशिश करके अपना Cast सर्टिफिकेट प्रॉपर बनवा करके उसके बाद ही आप सभी फॉर्म भरें, क्योंकि एक बार Cast वाली डिटेल अगर आप सभी भर देंगे तो उसके बाद फिर उसमें चेंज नहीं हो पा रहा है फ़िलहाल में। और आगे भी उसमें चूंकि नोटिफिकेशन में कहीं ऐसा लिखा नहीं कि Cast वाली डिटेल्स में आप चेंज कर पाएंगे कि नहीं, हाँ कैटेगरी में आप सभी चेंज कर सकते हैं ऐसा लिखा हुआ है। तो जहाँ जहाँ पर चेंज होने के लिए नोटिफिकेशन में नहीं लिखा है तो वहाँ पर क्यों फिर उसमें रिस्क लेना, तो वो Documents बनवाने के बाद ही आप फॉर्म भरें। एक हमने इस प्रकार से आप सभी को Documents लिस्ट भी दिखाया था कि टेंथ की मार्क्स सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का, ANM का, ठीक है, आधार निवास। आधार में अक्सर आप सभी की दिक्कतें हो रही होंगी, जो मैरिड सिस्टर होंगी कि एड्रेस आपका ससुराल पक्ष का है या फिर चेंज नहीं हो सका है, या फिर आपके कोई पुराने Documents आप लगा रहे होंगे। तो आधार देखिए वैसे आपका निवास मांगा जाता है, Cast है तो Cast मांगा जाएगा, EWS तो EWS के साथ में निवास मांगा जाएगा, और अगर आप जनरल में हैं तो भी आप निवास लगा सकते हैं। आधार से कोई दिक्कत बहुत नहीं होती है, बाद में आधार आप करेक्शन करवा सकते हैं।
एनओसी Samvida कर्मी बहनों को नहीं चाहिए होता है, एनओसी जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं उनको चाहिए होता है। अनुभव प्रमाण पत्र आप लोग जैसा भी बनवा लिए होंगे, ठीक है, ठीक है। आगे बाकी आप सभी को क्यूआर कोड वाला फिर से बनवाना ही पड़ेगा। और उसमें देखिए कहीं पर स्पष्ट लिखे नहीं होते हैं नोटिफिकेशन में, इस वजह से डर होता है कि उसमें कोई दिक्कत आप सभी को बाद में ना हो। बाकी पिछली बार बाद में ही मांगा गया था, बाद में सर्कुलर आया था सभी जिलों की सीएमओ के लिए, उसके बाद फिर बाद में वहीं से अनुभव बना था। और जो बहनें एनएचएम Samvida पर जॉब करते होंगे तो आपको ही सिर्फ उसमें अनुभव बनवाना है, बाकी सबको नहीं, ठीक है। बाकी कुछ जो Documents ये आपके बाद में लगते हैं, जैसे मैरिज सर्टिफिकेट, कैरेक्टर है, पैन कार्ड आदि, ये सभी आपके बाद में लगते हैं ज्वाइनिंग के समय, ये सभी आपको इस समय नहीं देने होते हैं। और जो आप फॉर्म भर लेंगे उसकी प्रिंट आउट आप सभी को पीडीएफ और भी रख लीजिएगा और उसकी प्रिंट आउट भी आप सभी निकलवा के रख लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे, जितनी भी आप सभी के मन में डाउट रहे होंगे। और अगर अभी भी आप सभी के मन में कोई सवाल हो तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।